दोस्तों 1894 में इयान मैकलरिन की एक बुक जिसका नाम था बिसाइड बॉनी ब्रायर बुश, इसमें एक सॉन्ग आया था। सॉन्ग का नाम था there grows a bonny briar bush in our Kailyard. और आज के इस वीडियो का टाइटल हमारा इसी सॉन्ग से आता है जिसका नाम है Kailyard School. 1894 में ये बुक आई थी beside the bonny briar bush, और ठीक उसके एक साल बाद 1895 में जे एच मिलर ने टर्म कॉइन किया था Kailyard School. ये जो टर्म है ये एक स्कॉटिश नेम केलियार्ड से आया है और जिसका मतलब होता है स्मॉल कैबेज पैच। तो 1880 से 1914 के बीच में Kailyard School के सारे वर्क्स फेमस रहे और इसमें जो राइटर थे उनका नाम था J M Barrie, Ian Maclaren, J J Bell, George MacDonald, Gabriel Stone, Robina F Hardy and S R Crockett. अब बात करते हैं कि ये लोग लिखते क्या थे। तो ये जो लोग थे ये एक रूरल स्कॉटिश लाइफ के बारे में लिखते थे, उसके आइडलाइज वर्जन की तरह से इसको दिखाते थे और ये जो काम था काफ़ी अनचैलेंजिंग था, काफ़ी सेंटिमेंटल था। Kailyard School के दो क्रिटिक्स थे जिनका नाम था टी डब्ल्यू एच क्रॉसलैंड और जॉर्ज डगलस ब्राउन। 1987 में जॉन एशबेरी की एक बुक आई थी जिसका नाम था अप्रैल गैलियन और उसमें उन्होंने एक लाइन लिखी थी, Nobody I know ever talks about the Kailyard School, at least not at the dinner parties I go to. एक और राइटर हैं एंड्रयू नैश नाम से, उनका कहना है कि ये एक लिटरेरी मूवमेंट नहीं था बल्कि एक सोशल कंस्ट्रक्ट था। Andrew Nash have argued that it was a social construct rather than an actual literary movement. Ian Carter का कहना है कि Kailyard School जो है वो एक सेंटिमेंटल स्ट्रक्चर ऑफ फीलिंग को बताता है जिसका डीप रूट स्कॉटिश literature में है और यह बर्न्स और स्कॉट के वर्क्स में देखने को मिलता है और साथ ही साथ में विलियम अलेक्जेंडर और बाद के स्कॉटिश रेनेसा के राइटर लुइस गिबन के वर्क में भी देखने को मिलता है।
So guys, thanks for watching this video. For more videos, stay tuned with ePlanet.